नमस्कार स्वागित है आप सभी का डेड़ेरी नियोज में बॉलेवुड में शुरूही नेपोटिस्म की बहस थमने का नाम नहीं ले रही है वहीं हर दिन इस बहस में नए सेलेबरिटीस का नाम भी शामिल हो रहा है कंगना के बयान के बाद पिछले कई दिनों से बॉलेवुड में नेपोटिस्म पर बहस चल रही है अब नेपोटिस्म पर करीना कपूर ने भी चुपी तोर दी है आपको बता दें कि नेपोटिस्म पर छिड़ी बहस में कई दिगज स्टाज ने अपना अपना बयान दिया है सूपर स्टाज शारुखान से लेकर काजौल तक ने इस पर बहस छेर दी है वही इन दिनों कंगना रिनायत आदित्य पंचोली और रितिक रोशन के खिलाफ दिये बयानों को लेकर चर्चाओं में बनी हुई है पिछले बीते दिनों में कंगना ने नेपोटिस्म को लेकर बड़ा बयान दिया था अब करीना कपूर भी इस मुद्धे पर बोले बिना नहीं रह पाई और बड़े ही बेबाग अंदास में उन्होंने कहा है कि अब इंडस्टी में अगर रनवीर कपूर है तो रनवीर सिंग भी है और अगर अल्य अभट है तो कंगना रनाओद भी है करीना ने अपने इंटरव्यू में कहा इस ज़िशेप जरूरत से ज्यादा चर्चाएं हो चुकी है मेरे ख्याल से हर फील्ड में नेपोटिस्म है लेकिन वहाँ कोई कुछ नहीं कहता बिजनस फामिलीज में बेटा बिजनस को ठेक ओवर करता है एक नेता का बेटा उसकी जगा मंत्री बनता है लेकिन वहाँ किसी को नेपोटिस्म नहीं दिखता सिर्फ फेम इंडरस्ची में ये बहस हो रही है खेर करीना भी खुद एक ऐसे परिवार का हिस्सा है जहां हर शक्स बॉलिवर्ड इंडरस्ची से जड़ा हुआ है फिर चाहें बात उनके माईके की हो या सच्राल की बॉलिवर्ड इंडरस्ची में कपूर खांदान की जड़ें काफी मजबूत है ऐसे में नेपोटिस्म को लेकर करीना का रवाया साफ है